गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बहुत खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो ये है हमारा 2024 का पहला पहला ब्लॉग और आप सभी को नए वर्ष की बहुत बहुत सी शुभकामनाएँ। आपका ये वर्ष बहुत मंगलमय हो और जो भी विश आपकी हो ना, वो जो बच गई है वो सारी विषय इस चीज़, इस साल में पूरी हो जाए। तो चलिए आज का ब्लॉग की शुरुआत करते हैं। तो आज के ब्लॉग की शुरुआत एज़ यूजुअल वैसे ही है जैसे रोज़ की होती है। कुछ ख़ास है, कुछ ख़ास होता ही है, हर दिन एक ख़ास है, इसमें कोई वो नहीं है कि सोचना नहीं है, अगर सब कुछ अपने हाथ में है तो बस। आ, सबसे पहले जो है गर्म पानी पीती हूँ, जो कि बैठ के पीती हूँ। तो आज मैं पीढ़ा लेकर बैठ गई हूँ बड़े रिलैक्स से, क्योंकि बच्चों की भी छुट्टियाँ हैं, मुझे भी कोई ज़्यादा बहुत ज़्यादा काम तो वही है जो पुराने ही है, ज़्यादा स्पेशल काम कुछ नहीं है। लेकिन थोड़ा रिलैक्स होकर आराम से बैठ के पानी पीजिए और पीने के बाद में मंथन करिए कि आज क्या-क्या करना है। तो हम लोग के ना दिमाग में कोई भी हो, जो जो काम करता है, जिसका जो जॉब हो, जो कोई काम जिस जिस तरह फील्ड में हो, उसको सवेरे उठने के बाद थोड़ी देर में ही अपने ही दिमाग में सब कुछ आने लगता है कि आज पूरे दिन में हमें क्या-क्या करना है, कितना करना है, कैसे करना है। तो उसी तरीके से मेरा जो काम है वो जो घर का होता है, बस यही सब चीज़ें हैं जो मेरे दिमाग में भी आती रहती हैं। तो सबसे पहले मेरे दिमाग में आया कि कल शाम को जो गाजर घिसे गए हैं उसको, उसका हलवा बनाना है, क्योंकि आज है फर्स्ट जनवरी, तो मिठास के साथ दिन की शुरुआत होगी। तो अभी तो सब लोग सो रहे हैं, थोड़ी देर के बाद सब धीरे धीरे उठ जाएंगे। स्पेशली बच्चों के लिए है, क्योंकि बच्चे की फरमाइश है कि हमें gajarkahalwa ही खाना है। तो इसके लिए उन लोगों ने बड़ी मेहनत करी है। पिछले शाम को उन लोगों ने पूरे गाजर को घिसा है। तो भाई जब मेहनत की है तो फिर <laughs> कब बनाना तो बनता ही है। तो मैंने ना जा और सब काम शुरू करने से पहले जो सुबह के जो नॉर्मली जो काम होते हैं शुरुआत वाले, वो तो मेरे हो ही चुके हैं और उन सबको करने के बाद मैंने इसको रख दिया है, क्योंकि ये धीरे धीरे जब तक पकेगा तब तक मैं स्नान वगैरह कर लूँगी और फिर उसके बाद में देखेंगे और जो काम करना है। तो पहले मैं इसे चढ़ा दूँ, फिर आपको मिलती हूँ मैं थोड़ी देर में।
फिर मर्दिन कहली।
तो दिन की शुरुआत हो, साल की शुरुआत हो या किसी भी अच्छे काम की शुरुआत हो तो सबसे पहले हम अपने ऊपर वाले का नाम लेना ज़रूर जो है करते हैं और होना भी चाहिए क्योंकि उन्हीं की वजह से कहीं ना कहीं जो है सब कुछ सार्थक होता है। तो थोड़े पल के लिए सही, क्योंकि दिन भर तो हम अपने कामों में व्यस्त होते हैं, अपनी लाइफ में व्यस्त होते हैं, अपनी इतनी चिंताएँ होती हैं, इतना फ्रस्ट्रेशन होता है हर चीज़ में, लेकिन उस सब के बीच में अगर कोई उस चीज़ से हमें बाहर निकालता है ना तो वो है सिर्फ़ ऊपर वाले, यानी भगवान जी। तो दो मिनट के लिए ही सही भगवान जी का नाम लेते हैं और उनसे ही सारी मैं अपनी जितनी भी इच्छाएँ होती हैं, मैं उन्हीं से पूरी करवाती हूँ, करने की प्रार्थना करती हूँ। क्योंकि आपकी कोई भी, आप अपने मन की बात ना, या तो बहुत क्लोज़ फ्रेंड हो, उनके साथ करिए, या तो भगवान जी के साथ करिए। और किसी के साथ भी अपने दुख को, अपने सुख को ज़्यादा शेयर करने की कोई ज़रूरत मैं नहीं समझती और मैं ना ही करती हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है कि आपका दुख कोई नहीं कम करने वाला और आप ज़्यादा खुश हैं ना तो कोई ज़्यादा उसमें खुश होकर अगर कोई ज़्यादा हो सकता है तो वो सिर्फ या तो आपकी माँ हो सकती हैं या तो बहुत ही क्लोज़ फ्रेंड, ऐसा फ्रेंड तो खैर आज के ज़माने में कोई मिलता नहीं है, या फिर ऊपर वाले हो सकते हैं, दो ही लोग हो सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। हाँ, थोड़ी परेशानियाँ अपने बहुत क्लोज़ फ्रेंड से हम ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन उन पे भी थोड़ा सा रहता है कि नहीं कर सकते कुछ चीज़ें, तो इसलिए भगवान जी को करिए, सब इच्छाएँ वही पूरी करेंगे। तो फ़िलहाल मेरा पूजा पाठ हो चुका है और वापस मैं आ चुकी हूँ अपनी रसोई में, एज़ यूजुअल <laughs> अपनी रसोई, अपना काम, बस यही है। तो आने के बाद मैंने चेक कर लिया, हाँ बिल्कुल नीचे से नहीं लगा था, इसलिए मैंने मोटी कढ़ाई, जो नीचे की जो भारी तले की कढ़ाई थी ना, मैंने उसे इस्तेमाल किया था, क्योंकि इसमें समय लगता है, काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है इसको पकने में। अगर मैं कुकर में बना देती, एक सीटी लगा कर पका देती, तो भी मुझे जो है दूध और मेवा पकाने के लिए ना थोड़ा सा गैस लग, समय लगता ही। तो ऑलमोस्ट जो हलवा है वो बिल्कुल अच्छे से पक चुका है, बस उसकी गार्निशिंग करनी बाकी है। तो इसके लिए जो मेवे थे तो उसको मैं अभी रोस्ट करके रख ले रही हूँ। थोड़ी सी कोर कसर जो है अभी कुछ बाकी है इसमें, मतलब उसका जो आ, होता नहीं है गाजर का पानी, दूध, अभी थोड़ा सा हल्का सा बाकी है, तो थोड़ा सा मैं उसको और सिम पे लगा कर आई हूँ। और कोई भी चीज़ तसल्ली से धीरे धीरे बनाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो सब कुछ मसाले में मिला कर आई थी और उसके बाद मैं फिर आई हूँ, थोड़ा सा बीच में अपना काम भी कर लेती हूँ। तो जब भी कुछ इस तरह से बनता है ना जिसमें काफ़ी समय लगता है, तो ये नहीं कि फिर एक काम हो जाएगा तब मैं दूसरा काम करूँगी, तो ऐसा नहीं, साथ के साथ मैं वो वाला काम भी कर लेती हूँ। तो इसी तरह से मेरे काम हो जाते हैं।
मुझे लगता है सब लोग ऐसे ही, बहुत से लोग ऐसे करते हैं, क्योंकि भाई सर्दियों के दिन हैं, दिन छोटे हैं, काम उतने ही हैं तो उसको मैनेज करना ना मुश, थोड़ा मुश्किल ज़रूर हो जाता है। तो इसके लिए जो है, वैसे भी आज फ़र्स्ट जनवरी है तो थोड़ा सा जो है समय हमें अपने लिए भी चाहिए तो इस तरह से आसानी रहेगी। तो ये सोच कर मैं आ गई हूँ वापस, अपने ये सब जो समेट वमेट लेंगे, उसके बाद फिर नाश्ता वगैरह किया जाएगा। तो फाइनली मेरा हलवा बनके हो गया है तैयार। तो जितने मेवे थे उसको मैंने डाल दिए हैं और खोआ जो है उसे भी डाल दिया है और इलायची पाउडर तो मैंने पकने के समय ही डाल दिया था। तो बस ये मेरा gajarkahalwa तैयार है आप सभी के लिए भी, तो आप लोग भी आ जाइए। और देखने में जितना खूबसूरत लग रहा है ना, खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी है, क्योंकि मैंने इसमें कोई <laughs> मेहनत कम नहीं छोड़ी है। बहुत अच्छे से मेवे, खोआ, हर चीज़ बहुत अच्छे से बनाई और आपकी इसमें डाली है। तो I hope कि आप लोग भी ट्राई करिएगा। और ट्राई क्या करना है, मेरे ख्याल से सर्दियों में हर घर में ये बनता है और ऐसा तो कोई है ही नहीं जो इसे ना टेस्ट करे। तो बस आज के लिए, आज का हमारा पहला सेलिब्रेशन जो है इसी हलवे के साथ शुरू हुआ है। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? और आप सभी को नए वर्ष की बहुत बहुत सी शुभकामनाएँ, बहुत बहुत सा प्यार। और इस प्यार को हमारे इस हलवे के साथ, इस मिठास के साथ कि हमारा और रिश्ता आपका बिल्कुल इसी तरह से बना रहे। मेरे यूट्यूब चैनल भी और मेरे जितनी फैमिली है ना, वो सभी मेरे फैमिली मेम्बर हैं। तो आप सबको मेरी तरफ से नववर्ष की बहुत शुभकामनाएँ। और ये आप लोग के नाम से बाइट जो है लेते हुए। तो बस अब दोपहर के लंच की तैयारी, तो दाल वगैरह मैंने बना दिया है, उसको मैं छौंक देती हूँ। बहुत सी जगह पे छौंकना बोलते हैं, बहुत सी जगह पे बघारना बोलते हैं। तो मेरे यहाँ जनरली मैं छौंकना ही बोलती हूँ, दाल को छौंक दे रही हूँ, क्योंकि दाल तो उबली होती है तो उसको ना छौंकना ही हम लोग बोलते हैं, या बघार लगाना, जो भी आप लोग बोलते हो। तो बस यहाँ पर सूखी लाल मिर्च, जीरा, लहसुन से मैं इसको छौंक लगाऊँगी। और ये अरहर की दाल है और मुझे इससे ज़्यादा मसाले इन दाल में बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मुझे नहीं, इवन हमारे घर में मतलब टमाटर तो पड़ते हैं, बाकी और कोई मसाले नहीं डालती।
उसके साथ साथ में हमारे जो रोज़ के काम हैं वो भी हो जाएँगे। तो हमारा तो नववर्ष ऐसे ही रहा, आपका नववर्ष कैसा रहा ये मेरे साथ ज़रूर से ज़रूर जो है शेयर करिएगा। और ये ज़रूर बताइएगा कि आपको ब्लॉग कैसा लगा। अगर ब्लॉग अच्छा लगा हो ना तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। भाई नया साल है तो एक लाइक तो बनता है। और बस रोज़ के जो काम है वो करती हूँ और आगे आपको ब्लॉग में बहुत बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मिलेंगी। तो क्या मिलेगा वो तो मैं नहीं बता सकती अभी, वो तो मैं बिल्कुल सरप्राइज़ रखूँगी। तो आगे मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी, कुछ भी होगा सब कुछ। दोनों हाथों में लीजिए।
हाँ, ले लिए।
वो उल्टा है।
हाँ, ले लिए।
थोड़ा पीछे चलो। टू थाउज़ेंड ट्वेंटी फोर तो भैया हम लोग को लग रही ठंडी, लेकिन बच्चों को ठंड नहीं लगती है, ऐसा सब लोग कहते हैं कि बच्चों को ठंड नहीं लगती है। और प्रमाण ये देखिए आप। पतंग उड़ा रहे हैं, इनको ठंड नहीं लगने वाली। और पतंग भी बहुत खूबसूरत सा। चलो बाब सनी, बॉबी।
हैप्पी न्यू ईयर।
बच्चों को ठंड नहीं लगती, लेकिन मुझे ठंड लग रही है। फ़िलहाल मेरे यहाँ ना मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो अब मैं अपने ब्लॉग का करती हूँ यहीं पर एंड। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में नई नई चीज़ों के साथ, नई lifestyle के साथ, क्योंकि हर दिन एक नया होता है, एक नया पन तो ज़रूर होता है। तो इसी उम्मीद के साथ, पॉजिटिविटी के साथ आप सभी को नव वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। नया वर्ष बहुत मंगलमय हो आपके लिए, आपके पूरे परिवार के लिए। और जो चीज़ें आप करना चाहते हो ना, वो सारी चीज़ें आप करें, खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।